अगर बीमारी को कंट्रोल ना किया जाए तो वो एक समूह बना लेता है और अन्य ऑर्गन्स को भी इम्पैक्ट करना, इफ़ेक्ट करना शुरू कर देता है। बीमारी को ठीक करने की दवाई नहीं बनाई जाती, बीमारी को मेंटेन करने की दवाई बनाई जाती है। अगर आपने टेस्ट कराया और आपकी कुछ भी उस टेस्ट में नहीं निकला तो टेस्ट कराने में कोई नुकसान नहीं है, कोई लॉस नहीं है। अगर आपके सिम्टम नहीं है आपको तो टेस्ट कराने की भी आपको ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है। जितना जल्दी पता चल जाए उतनी जल्दी प्रिकॉशंस लेने में हम सफल रहेंगे, उतनी जल्दी हम उसका इलाज करने में हम सक्षम रहेंगे।
नमस्कार, नेशनल खबर के खास हेल्थ प्रोग्राम में आपका बहुत स्वागत है और मैं प्रज्ञा झा। आपने हमारे चैनल पर kidney से जुड़े हुए कई साक्षात्कार देखे होंगे और कई ऐसे डॉक्टर्स हैं जिन्हें हम आपसे रोज़ाना मिलवाते हैं। kidney disease जो है वो आज भारत में दूसरे नंबर की सबसे ज़्यादा बढ़ती हुई डिजीज़ में से एक है और इसका इलाज मिल पाना कितना मुश्किल है, कितना आसान है, ये आप जानते हैं। लेकिन आज के इस खास प्रोग्राम में हम जानेंगे कि अगर आप kidney के पेशेंट हैं और आप सही समय पर इलाज नहीं करा पा रहे हैं या नहीं कराते हैं तो उनसे और कौन सी गंभीर बीमारियां आपको हो सकती हैं। तो चलिए इस पूरे प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ अभी मौजूद होंगे जाने माने आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर पुनीत सर, आपको बहुत स्वागत है सबसे।
Thank you so much.
और जैसे कि जानकारी ले रहे हैं आपसे लगातार kidney के बारे में, आपसे पहले भी बहुत बात हो चुकी है, पेशेंट्स के बारे में हम बात कर चुके हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं इतना जानना चाहती हूँ कि kidney की बीमारियां जो हैं आज लगातार बढ़ रही हैं और kidney की बीमारी को सही समय पे अगर इलाज ना लिया जाए तो वो कौन सी बीमारियां हैं जो किसी भी व्यक्ति को हो सकती हैं?
देखिए क्या होता है, बीमारी के समूह होता है, सिंड्रोम कहा गया है, डिजीज़ नहीं है। जब बीमारियों का समूह है वो सिंड्रोम कहा गया है। डायबिटीज़ है उसको बीमारी नहीं कहा गया, उसको बीमारियों का समूह को पैदा करने वाला कहा गया, सिंड्रोम कहा गया है। अगर डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं होती तो वो सभी प्रकार की प्रॉब्लम क्रिएट करती है। एग्जाम्पल के तौर पे kidney को डैमेज करती है, ब्रेन को डैमेज करती है, नेफ्रोपैथी करती है, न्यूरोपैथी करती है, रेटिनोपैथी करती है, आंखों को डैमेज करती है। इसी प्रकार से अन्य ऑर्गन्स को भी वो डैमेज करती चली जाती है। तो ये बीमारियों का समूह है, बीमारी नहीं होती। अगर बीमारी को कंट्रोल ना किया जाए तो वो एक समूह बना लेता है और अन्य ऑर्गन्स को भी इम्पैक्ट करना, इफ़ेक्ट करना शुरू कर देता है। इसी प्रकार से आप कोई भी बीमारी अगर देख लीजिए तो उससे क्या होता है, जैसे ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर की अगर आप मेडिसिन लेते हैं तो ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होता। ब्लड प्रेशर को ठीक करने की दवाई नहीं है, डायबिटीज़ को ठीक करने की दवाई नहीं है, थायराइड को ठीक करने की दवाई नहीं है। और जितनी भी आप बीमारियां सोच सकते हैं सोच लीजिए और एक बार ये सोच लीजिए उसको ठीक करने की दवाई है या नहीं है, तो वो आपको मोस्टली आंसर जो है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि बीमारी को ठीक करने की दवाई नहीं बनाई जाती, बीमारी को मेंटेन करने की दवाई बनाई जाती है।
बीमारी को मेंटेन करने से दवाई जो है वो लंबे समय तक चलती है। तो ये सोचने और समझने वाली बात है कि बीमारी सारी मेंटेन हो रही है लेकिन ठीक कोई नहीं हो रही, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो चाहे वो डायबिटीज़ हो। मैंने तो शायद एलोपैथी में कभी सुना हो कि कोई दवाई डायबिटीज़ की खा रहा था और दो चार साल बाद उसने दवाई बंद कर दी। शायद ही कोई इक्का दुक्का केस हो, कोई बहुत ज़्यादा उसमें डिटर्मिनेशन हो तो उसने कर दिया हो, लेकिन 99.99% केसेस ऐसे होंगे जिनकी दवाई शुरू हुई और वो दवाई
चलती।
चल रही है, रेगुलर चल रही है। और कुछ दवाइयाँ तो बनाने वाली कंपनी भी पेटेंटेड है, क्या एक एक दो दो ही है। पहले थायराइड का नॉर्मल रेंज जो हुआ करता था वो 6.5 हुआ करता था और अब वो घटा के थोड़ा सा कम कर दिया गया, उसे 5.5 कर दिया गया। इसी प्रकार से जो डायबिटीज़ का नॉर्मल रेंज हुआ करता था वो भी ज़्यादा हुआ करता था, किसी समय पे 140 हुआ करता था। ऐसे बहुत सारे चेंजेस होते गए हमारे आसपास ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने आप को दवाइयों के द्वारा मेंटेन करें। ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है समझना कि मेंटेनेंस जो है वो दवाइयों से हो रही है, एलोपैथिक की दवाइयों से हो रही है या अन्य किसी दवाइयों से हो रही है, लेकिन शायद ही कोई ऐसी चीज़ हो एक्सेप्ट कोई भी क्रोनिक प्रॉब्लम है, एक्यूट प्रॉब्लम हो, एंटीबायोटिक है वो अलग है कि चलो आपको प्रॉब्लम है तो आपने पाँच दिन एंटीबायोटिक खाई तो आपकी प्रॉब्लम, एक्यूट प्रॉब्लम ठीक हो गई, लेकिन जो भी क्रोनिक प्रॉब्लम है उन सब में जो दवाइयाँ हैं वो लंबे समय तक चलती। तो समझने वाली बात यह है कि अब इतना सब कुछ हमें पता है, हम इतना अपने आसपास हम देखते हैं। आप अपने आसपास दस मरीज़ों को देखिए जो अलग अलग प्रकार की बीमारियों से पीड़ित हैं, क्या उनमें से कोई ऐसा है जो क्रोनिक बीमारी से ग्रसित हो और उसकी दवाई बंद हो गई हो? तो शायद ही कोई मिलेगा और चांसेस है कि नहीं मिलेगा कि इस तरह का पेशेंट। तो ये समझना ज़रूरी है कि हम बीमारी को मेंटेन करने के चाहते हैं या बीमारी को ठीक करना चाहते हैं। हमारे यहाँ पे karma ayurveda में kidney से लेके सभी तरह तरह की बीमारियों का ट्रीटमेंट किया जाता है और आयुर्वेद में जो होता है हम जड़ से इलाज करने पे जोर देते हैं, ट्रीट करने पे जोर देते हैं, सिम्टम्स को दबाया नहीं जाता। अगर बुखार है तो पैरासीटामोल की गोली खाई तो बुखार कम हो जाता है, बुखार ठीक नहीं होता, जड़ से ठीक नहीं होता। कई बार इस तरह के होता है ना, कॉम्प्लिकेटेड बुखार होते हैं तो वो उतरते नहीं हैं दवाइयों से एलोपैथी की, तो फिर वो जाते हैं अपना आयुर्वेद की दवाई लेते हैं तो वो लंबे समय वाले बुखार उतर जाते हैं, क्योंकि वो जड़ से ठीक करने पे काम करता है। बुखार की गोली नहीं भी खाएंगे तब भी जो है हो सकता है एक दिन बाद बुखार उतर जाए, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, बहुत ज़्यादा बुखार है तो उसको कंट्रोल करने के लिए, इमीडिएट कंट्रोल करने के लिए ठीक है। लेकिन कोई भी बीमारी है, हमारी बॉडी की इम्यूनिटी भी इतनी है कि अगर वो हम नहीं भी कुछ लेते तो एक आध एक आध दो दिन आगे पीछे करके वो अपने आप भी ठीक हो जाती है।
तो ये समझना ज़रूरी है कि अगर किसी भी बीमारी को अनदेखा किया जाता है, किसी भी बीमारी को हम ये सोचते हैं कि ये बीमारी जो है ये हम ऐसी ठीक हो जाएगी या ये बीमारी कोई प्रॉब्लम नहीं करेगी, तो वो अनकंट्रोल रहने के कारण वो बीमारियों का समूह बना लेती है और हमारे शरीर में उसका घर बन जाता है परमानेंट। कई बार आपने सुना होगा एक ऑर्गन ख़राब हुआ और फिर वो धीरे धीरे मल्टी ऑर्गन फेलियर बन जाता है।
कुछ ऐसे पेशेंट्स आए हैं जो कि जिन्हें पहले kidney की दिक्कत थी, फिर उसके बाद उन्हें अनीमिया या किसी और तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई।
जी बिल्कुल, क्या होता है अगर kidney की बात करें तो kidney में तो बहुत सारे फंक्शन है kidney के, हीमोग्लोबिन को मेंटेन करना, पोटेशियम को, सोडियम को, कैल्शियम को, तो ये सारे इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होने शुरू हो जाते हैं, जिस वजह से बहुत सी बार प्लूरल इफ्यूजन हो जाती है, लंग्स में पानी भर जाता है, पेट में पानी भर जाता है, साइटिस हो जाता है, इस तरह की अन्य बहुत सी प्रकार की बीमारियाँ होती।
कैसे बचा जाए, कैसे बच सकता है कोई व्यक्ति?
देखिए, ये कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। रेगुलर मॉनिटरिंग कीजिए आपका क्या चल रहा है। अगर मान लो किसी को डायबिटीज़ है, किसी को kidney की समस्या है, तो आप रेगुलर अपना क्रेटिनिन कंट्रोल करके रखिए, साथ साथ डाइट फॉलो कीजिए, मेडिसिन जो हमारे यहाँ से हम बताएं वो फॉलो कीजिए, रेगुलर लग के फॉलो कीजिए, अनुशासन से फॉलो कीजिए और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। टेस्ट करने के लिए हमारे पास डायग्नोसिस के लिए तो है ही हमारे पास जो इतने सारे ब्लड टेस्ट हैं, यूरिन टेस्ट हैं और डायग्नोसिस है, रेडियो रेडियोलॉजी के टेस्ट हैं, अल्ट्रासाउंड है, एमआरआई है, एक्सरे, सारे टेस्ट का हम प्रयोग करेंगे। लेकिन हम आयुर्वेदिक दवाइयाँ चलाएंगे और ये सारे टेस्ट को यूज़ करेंगे एज़ पर द रिक्वायरमेंट. आप देखेंगे पहले ये था, बाद में ये हुआ, चेंजेस आपको नज़र आते जाएंगे, कैसे हैं, कैसे कैसे आ रहे हैं। बॉडी ना अडेप्ट हो जाती है। अगर कोई मान लो थायराइड की समस्या है, कोई थायराइड की पच्चीस एम जी खा रहा है तो थोड़े टाइम पच्चीस रहती है, फिर पचास हो जाती है, फिर पचास से तो पचहत्तर हो जाती है, क्योंकि बॉडी ना उसके आदी होती चली जाती है और वो बीमारी बढ़ती चली जाती है और मेंटेनेंस डोज भी जो है ना वो इंक्रीज होती चली जाती है ग्रेजुअली।
आम लोगों की धारणा एक चीज़ ये है, जैसे मैं भी हूँ, अगर मैं बीमार हूँ भी तो एक मिनट के लिए मैं ये सोचूंगी मैं क्यों टेस्ट कराऊं, टेस्ट कराने के बाद मुझे चार बीमारी और डॉक्टर्स ने बता दी, तो मुझे ये नहीं था, डॉक्टर्स ने कहा ये भी तुम्हें आप, आपको दिक्कत है, तो आधे से ज़्यादा लोग तो इसलिए टेस्ट ही नहीं कराते।
और एक ये भी रीज़न होता है, जो लोग टेस्ट करा लेते हैं वो कहते हैं हमने टेस्ट कराया, अरे हमारा तो कुछ निकला ही नहीं, हमारे टेस्ट तो बेकार हो गए।
बिल्कुल।
तो ये भी एक बहुत बड़ा भ्रम हो जाता है कि टेस्ट कराने के बाद उनको लगता है हम तो ठीक है, हमने टेस्ट ऐसे ही करा लिया। तो ये एक अच्छी चीज़ है, अगर आपने टेस्ट कराया और आपकी कुछ भी उस टेस्ट में नहीं निकला तो टेस्ट कराने में कोई नुकसान नहीं है, कोई लॉस नहीं है। आप साल में एक बार चालीस से ऊपर हैं तो एक बार सारा बॉडी का टेस्ट, हेल्थ चेकअप करा सकते हैं, जिससे बॉडी के बारे में पता रहे आपको क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। बहुत सी बार बीमारियों के सिम्टम्स नहीं आते हैं ना, तो वो सिम्टम्स ना आने की वजह से वो बीमारी गंभीर हो जाती है।
बिल्कुल।
तो इसमें कोई बुराई नहीं है। अब जो टेस्ट जो आप बता रहे हैं कि आ, कि हमने जो है टेस्ट क्यों कराएं, कुछ सिम्टम नहीं है, तो अगर आपके सिम्टम नहीं है आपको तो टेस्ट कराने की भी आपको ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन अगर कोई भी सिम्टम आ रहा है और लंबे समय से आ रहा है तो आप ज़रूर उसका टेस्ट कराइए और देखिए और समय रहते उसका ट्रीटमेंट कराइए, क्योंकि ना अनडायग्नोज जो प्रॉब्लम होती है ना वो ज़्यादा खतरनाक होती है।
तो एक बार बता देंगे व्यूअर्स को जो नए व्यूअर्स जुड़े हैं कि कौन से सिम्टम्स देखने के लिए मिल सकते हैं?
जैसे अगर kidney की समस्या किसी को है तो प्रॉब्लम एक ये आती है कि सिम्टम्स नहीं आते इसमें, सिम्टम्स ही लेट आते हैं। सिम्टम्स आते हैं, कई बार पैरों में सूजन आती है तो पता चलता है kidney की प्रॉब्लम है, कई बार टाइफॉइड हुआ उसके बाद पता चलता है टेस्ट कराए तो पता चला कि kidney में भी इम्पैक्ट है, या कोई रेगुलर जनरल टेस्ट कराने का हेल्थ चेकअप हुआ किसी और प्रॉब्लम के लिए हॉस्पिटल के, वहाँ पता चला, चेक करा तो देखा तो वहाँ पे kidney की प्रॉब्लम अन डायग्नोसिस हो गया उसका, लेकिन वो जो रहा डायग्नोसिस एक्सीडेंटल डायग्नोसिस हो गया कि हमें नहीं पता था, लेकिन पेशेंट गए और वहाँ पे किसी और चीज़ के लिए गए, वहाँ पे टेस्ट हुए, पता चल गया। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, किसी भी प्रकार के सिम्टम आ रहे हैं, पैरों में सूजन है और इस प्रकार के कोई भी सिम्टम आ रहा है, पेट में सूजन है, या आपको वॉमिटिंग की सेंसेशन रेगुलर बनी रहती है, या ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ साथ में रहता है और वो लंबे समय से है और इस तरह के सिम्टम्स हैं, तो आपको के एफ टी रेगुलर एक बार ही कराते रहना चाहिए। जितने भी बी पी और शुगर के पेशेंट हैं उनको कराते रहना चाहिए और चालीस के बाद साल में एक बार हेल्थ चेकअप जो है वो होना चाहिए, क्योंकि हमारा हवा पानी इस प्रकार का है कि कुछ ना कुछ छोटी मोटी चीज़ों से बच के रहें तो ज़्यादा ज़रूरी है, और जितना जल्दी पता चल जाए उतनी जल्दी प्रिकॉशंस लेने में हम सफल रहेंगे, उतनी जल्दी हम उसका इलाज करने में हम सक्षम रहेंगे।
बिल्कुल। आखिरी सवाल मेरा आपसे और होगा कि अगर एक बार किसी इंसान ने ट्रीटमेंट करा लिया तो उसके बाद उसे क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखना ज़रूरी है?
अगर देखिए किसी ने ट्रीटमेंट कराया, आ, किसी को kidney की प्रॉब्लम है, उसने ट्रीटमेंट कराया, उसका क्रेटिनिन यूरिया नॉर्मल हो गया, तो बहुत ज़रूरी है कि वो इसको लाइटली ना ले, वो अपने आप को मेंटेन रखे और अपने आप को जिस प्रकार से प्रिकॉशंस, डाइट, योगा, एक्सरसाइजेज वो कर रहा है पहले, वो आगे भी कंटिन्यू करना उसको ज़रूरी है। और ऐसे बहुत से पेशेंट हैं जिनको प्रॉब्लम थी वो ठीक हुई, लेकिन उन्होंने लापरवाही करी और उन्होंने दोबारा से वही चीज़ें शुरू कर दी। जैसे मान लो क्रोनिक अल्कोहलिक बहुत सारे पेशेंट आते हैं, लीवर की सिरोसिस हो जाता है, अब उन्होंने अल्कोहल छोड़ दिया, सारी चीज़ें फॉलो कर ली, दवाइयाँ ले ली, फिर दोबारा से थोड़े टाइम बाद अल्कोहल कंजम्पशन शुरू कर दी, तो वो उस चक्कर में वो दोबारा से डेवलप हो गई। सेम गोज फॉर kidney, अगर मान लो kidney की समस्या है, उसका क्रेटिनिन यूरिया नॉर्मल हो चुका है, फिर दोबारा से उसने थोड़ा सा चीज़ों को इधर उधर करा और दोबारा से वही समस्या दोबारा उत्पन्न हो जाती है। तो ये सोचने और समझने वाली बात है कि इन चीज़ों को लाइटली ना लीजिए, और अगर कोई प्रॉब्लम है वो आपकी ठीक हो गई है तो उसको आप प्रिकॉशंस जो है वो पूरे लेते रहिए और बॉडी को पूरा समय दीजिए। और यही वो जगह है जहाँ आपको रहना है इस शरीर में, तो इस शरीर का पूरा ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
Thank you so much doctor Puneet.
Thank you so much.
तो ये थी खास जानकारी, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो वो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और ऐसे तमाम जानकारियों के लिए आप नेशनल खबर के साथ बने रहिए।